श्रीनिधि शेट्टी का जन्म 21 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे को मैंगलोर, कर्नाटक, भारत में हुआ। इनके पिता का नाम रमेश शेट्टी है और माता का नाम स्वर्गीय कुशला शेट्टी है। जब ये दसवीं कक्षा में थी तभी उनकी मां की मौत हो गई थी। इनकी दो बहनें हैं, अमृता शेट्टी और प्रियंका शेट्टी। श्रीनिधि सबसे छोटी है। श्रीनिधि शेट्टी की शिक्षा। इनकी स्कूली शिक्षा Shri Narayan Guru English medium school, Bengaluru से हुई और जैन विश्वविद्यालय बेंगलुरु से इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स में ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी की। वे कॉलेज के दिनों में एनसीसी कैडेट भी रह चुकी हैं। श्रीनिधि शेट्टी का करियर। इन्होंने ने कॉलेज के दिनों में ही फैशन शो में भाग ले लिया था और पढ़ाई पूरी करने के बाद बेंगलुरु एक्सचेंज नाम की एक सॉफ्टवेयर कंपनी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर के रूप में कार्य करने लगी। वह मॉडल बनना चाहती थी, इसलिए उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी। उसके बाद उन्होंने विभिन्न सौंदर्य प्रतियोगिताओं में भाग लिया और उनके पिता ने उनका साथ दिया। 2015 में उन्होंने clean and clear fresh face की प्रतियोगिता जीती। 2 दिसंबर 2016 को पोलैंड में आयोजित Yamaha Fascino Miss Diva super national में इन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया और मिस सुपर नेशनल का खिताब जीता और 2016 में ही उन्होंने Miss super national Asia and Oceania का खिताब भी जीता। वह आशा भट्ट के बाद 2016 में सौंदर्य प्रतियोगिता मिस सुपर नेशनल जीतने वाली दूसरी भारतीय है। उसके बाद इन्हें कई फिल्मों में अभिनय करने का ऑफर मिला और 2018 में कन्नड़ फिल्म KGF में मुख्य अभिनेत्री के रूप में अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत की, जिसमें इनके साथ एक्टर यश मुख्य भूमिका में थे। 2022 में श्रीनिधि शेट्टी KGF दो में रीना देसाई और फिल्म कोबरा में भावना मेनन के रूप में अभिनय किया। वर्ष 2015 में इन्होंने Miss South India, Miss Karnataka और मिस ब्यूटीफुल स्माइल की विजेता रह चुकी हैं। श्रीनिधि शेट्टी के बारे में रोचक बातें। वह एक मेधावी छात्रा थी और उसने मैट्रिक में तिरानवे दशमलव पाँच परसेंट और इंजीनियरिंग में कुल मिलाकर पचासी परसेंट अंक प्राप्त किए। श्रीनिधि फेमिना मिस इंडिया के बावनवें संस्करण की उत्तराधिकारी बनी।
2015 में जब उन्हें मिस दिवा के लिए ऑडिशन देने का फैसला किया गया तो उनका एक्सीडेंट हो गया और उनके पैर का अंगूठा टूट गया। उन्हें तीन महीने के लिए पूर्ण बिस्तर आराम की सलाह दी गई थी। इंजीनियरिंग से पहले श्रीनिधि एक डॉक्टर बनना चाहती थीं, लेकिन वह मॉडलिंग और अंततः कन्नड़ फिल्म उद्योग में एक अभिनेत्री के रूप में आईं। मॉडलिंग के दिनों में श्रीनिधि की अक्सर उनके उच्चारण के लिए आलोचना की जाती थी। एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर के रूप में उनका पहला वेतन तेईस हजार रुपये था जो उन्होंने अपने पिता को दिया था, लेकिन बाद में पैसे वापस मांगे क्योंकि उनके पास पर्याप्त पैसा नहीं था।